कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में निश्चित सभी जानकारी केवल शिक्षित और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस यूट्यूब चैनल से प्राप्त किसी भी जानकारी को निवेश सलाह, वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों। तो Crypto मार्केट के लिए और यूएस के स्टॉक मार्केट के लिए कल का दिन मतलब कि 12 अप्रैल 2023 का जो दिन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि कल रिलीज होने वाला है CPI डाटा। और जैसे CPI डाटा रिलीज होने का टाइम होता है तो उन दिन के अंदर मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा वोलेटिलिटी देखने को मिलती है। सबसे पहले यहाँ पर हम टाइमिंग देखें, डेट के बारे में बात करें 12 अप्रैल 2023। According to the Bureau of Labour Statistics, यहाँ पर हम बात करें तो रिलीज कब होगा, साढ़े आठ ए एम ईस्टर्न टाइम है, इंडियन टाइम है यहाँ पर छः पी एम इन इंडिया। आप नोट कर लेना इंडियन टाइम छः पी एम, बाकी आप जो जो कंट्री से आते हो वो अपने हिसाब से निकाल सकते हो। इंडियन टाइम छः पी एम यहाँ पर जो CPI डाटा है वो रिलीज होने वाला है। अब यहाँ पर एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि ये जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है वो यहाँ पर क्या आ सकता है। फिलहाल यहाँ पर एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि प्लस जीरो पॉइंट फोर परसेंट आए। अगर प्लस जीरो पॉइंट फोर परसेंट आता है, जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है वही आता है, तो मार्केट के अंदर उतना बड़ा गिरावट या तो उतना बड़ा डंप हमें देखने को नहीं मिल सकता। एक स्टेबल जैसा वहाँ पर एक हज़ार डॉलर का पंप डंप हो सकता है। अगर ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है उससे भी पॉजिटिव निकल के आता है तो मार्केट के अंदर एक हावी जंप हमें देखने को मिल सकता है। बिटकॉइन के अंदर पंद्रह सौ दो हज़ार डॉलर का जंप देखने को मिल सकता है। अगर ये 0.4 परसेंट एक्सपेक्ट किया जा रहा है और मामला नेगेटिव बनता है, इससे कम आता है, मतलब बहुत ज़्यादा जीरो जीरो आ जाता है, मतलब कोई भी फ़र्क नहीं आता है, तो मार्केट के अंदर 1500-2000 डॉलर का हमें एक डंप देखने को मिल सकता है। वो तो कल का दिन ही बताएगा कि क्या यहाँ पर डाटा निकल के आता है। फिलहाल ये तो एक न्यूज़ हो गई, कल के दिन और दो न्यूज़ है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। अब ये पूरा पूरा आप डिटेल यहाँ पर देख लीजिए, इसमें से दो चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले इंडियन टाइम ही है, छः बजे यहाँ पर ये CPI डाटा आपके सामने रिलीज होगा। फिर जो मार्केट के अंदर हमें वोलेटिलिटी देखने को मिलेंगी और वहाँ पर काफ़ी पंप और डंप होता है, तो आपको अपने स्टॉप लॉस का भी ध्यान देना है, लेवरेज काफ़ी लोवेस्ट लेना है, ज़्यादा लालच के चक्कर में नहीं जाना है। हर बार हम वहाँ पर यही डिसाइड करते हैं। उसके बाद साढ़े ग्यारह पी एम का ही टाइम है, मतलब रात को साढ़े ग्यारह इंडियन टाइम यहाँ पर Fomc का मीटिंग जो मिनट्स होगा वहाँ पर कुछ जो फेड के चेयरमैन पोवेल है वो कुछ बयान देंगे। तो यहाँ पर भी वॉलेटिलिटी होगी, यहाँ पर भी वॉलेटिलिटी होगी। तो खास आपको ध्यान ये भी देना पड़ेगा कि साढ़े ग्यारह बजे यहाँ पर फेड क्या कहते हैं। ये डाटा निकलने के बाद ये कहेंगे, कोई निर्णय लेंगे कि क्या इस बार हम इंटरेस्ट रेट हाई करेंगे, कितना करेंगे, कितना मंदी है। एक भी वर्ड वहाँ पर नेगेटिव बोल दिया तो सीधा सीधा इम्पैक्ट जाएगा मार्केट के अंदर। प्रीवियस टाइम आपने देखा होगा Fomc का मीटिंग था, पहले उस लोगों ने जो हाइक करना था वो कर दिया, उसके बाद फेड का मीटिंग आया, वहाँ पर उसने कुछ और बोल दिया तो वहाँ पर हमें डंप देखने को मिला था। तो ये दोनों चीज़ों को आप देखना, पहले छः पी एम ये मामला ख़त्म होने के बाद वापस साढ़े ग्यारह पी एम के आसपास यहाँ पर मीटिंग होगा। मज़ा ज़्यादा आएगा क्योंकि वॉलेटिलिटी उतनी होगी, पंद्रह सौ दो हज़ार डंप पंप डंप पंप वहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है। और रियल में हमने एनालिसिस करके वहाँ पर सीधे ट्रेड पकड़ लिए तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर हमें प्रॉफिट होने के चांसेस है। और दो मौके हैं, इमीडिएटली वहाँ पर एक मिनट में आपने देखा होगा पाँच सौ सात सौ डॉलर का फर्क आ जाता है मार्केट के अंदर। जो जैसे ये टाइम बनता है छः, जैसे छः लिखा आता है तो एक कैंडल बन जाता है। तो वहाँ पर अगर आपने सही से काम कर लिया तो वो एक दो मिनट में भी अच्छा खासा प्रॉफिट बनने की पॉसिबिलिटी है। बट अगर ट्रेड उल्टा चला गया तो वहाँ पर लॉस भी उतना हो सकता है, तो बिना स्टॉप लॉस के आप काम मत लेना। उसके बाद ये साढ़े ग्यारह बजे फिर ये मत सोचना कि यार ये तो CPI डाटा आया छः बजे और साढ़े ग्यारह को क्या हो गया। तो फिर यहाँ पर कुछ बोलेंगे, कुछ बयान देंगे। अगर पॉजिटिव बयान दिया तो अगर ये भले CPI नेगेटिव है, अगर यहाँ पर पॉजिटिव बयान दे दिया तो भी मार्केट यहाँ पर इस वक्त पे पंप हो सकता है। अगर CPI पॉजिटिव निकल के आता है बट यहाँ पर फेड ने कुछ उल्टा बोल दिया, मतलब कि कुछ इंटरेस्ट रेट ज़्यादा हाई करेंगे, ऐसा वैसा कुछ बोल दिया कि मंदी ज़्यादा है, काबू में लाने के लिए टाइम लगेगा, तो मार्केट डंप खा सकता है। तो दोनों में आपको ध्यान देना पड़ेगा। अगर यहाँ पंप होता है तो यहाँ पर डंप होने की भी पॉसिबिलिटी है, अगर यहाँ पर पंप होता है तो यहाँ पर और ज़्यादा पंप होने की पॉसिबिलिटी भी है। तो आपको ध्यान से काम लेना होगा और वेल उतनी आसानी से कमाने नहीं देंगे, तो ध्यान देना। वहाँ पर लॉन्ग वालों को भी उड़ाएंगे, शॉर्ट वालों को भी उड़ाएंगे, तो ध्यान देके हमें ट्रेडिंग करना है कि किस हिसाब से यहाँ पर रिएक्शन आता है। हम टाइम टू वहाँ पर कल टाइम पे वीडियो भी डालेंगे कि क्या मेरे को लगता है कि मार्केट पंप होगा डंप होगा, वो कल चार बजे के आसपास पता चलेगा कि चार्ट कहाँ पे ट्रेडिंग करता है, फिर हम कुछ अंदाज़ा लगा के वहाँ पे ट्रेडिंग करेंगे। लास्ट में यहाँ पर एक एक्सचेंज, यहाँ पर मैं हर बार कहूँगा एक्सचेंज से कोई लेना देना नहीं, यहाँ पर हम करते कॉपी ट्रेडिंग, यहाँ पर हम कॉपी ट्रेडिंग प्रोवाइड करते हैं ताकि आप यहाँ पर हमारे ट्रेड को कॉपी कर पाओ। एक दिन मैंने इसलिए चूज़ किया क्योंकि यहाँ पर कोई भी बंदा पाँच दस डॉलर बीस डॉलर लगा के भी अपने ट्रेड को कॉपी कर सकता है। दूसरे एक्सचेंज में क्या है कि कुछ लिमिट होता है, पचास डॉलर सौ डॉलर, काफ़ी एक्सचेंज में तीन सौ डॉलर भी होता है। और यहाँ पर फीस भी सही से कट रहा है। ऐसा नहीं कि हम बहुत बड़े एक्सपर्ट हैं, यहाँ पर हम भी लिक्विडेट हो जाते हैं, हमारे भी एसएल जाते हैं, तो ध्यान देके आप कॉपी कर सकते हो। कॉपी ट्रेडिंग के ऊपर क्लिक करना है, फिर यहाँ पर लिखना है ट्रेडर्स में जाना है, सागर लिखना है। फिलहाल कल एक दो ट्रेड गए थे तो अपना फिलहाल ट्रेडिंग जो है वो रैंक नहीं कर रहा है, तो सागर लिखना है तो आपको मिल जाएगा सागर। फिलहाल यहाँ पर थर्टी सेवन लोग फॉलो करते हैं, ये वाला अपना नहीं है, ये वाला अपना है, तो यहाँ पर आप फॉलो कर सकते हो। कुछ सत्ताईस डॉलर फॉलोअर्स का प्रॉफिट है, कल थोड़ा लॉस हो गया था, और यहाँ पर अपना प्रॉफिट ही आप देख सकते हो। विनिंग रेट देखो यहाँ पर ninety three point ten percent इतना अपना विनिंग रेट है लास्ट तीन वीक के अंदर। तो सेवन परसेंट ऐसा है कि या तो एसएल जा रहे हैं या तो फिर हम लिक्विडेट होते जा रहे हैं। तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, वहाँ से ही आपको रजिस्टर करना है ताकि आप हमारे साथ ही जुड़ पाओ और यहाँ से आप ट्रेड को कॉपी कर सकते हो। साथ साथ अगर आप खुद किसी और को कॉपी करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। एरेना वी टू को भी चेकआउट कर लेना, यहाँ पर आप एक एक मिनट्स के अंदर ट्रेड कर सकते हो।